हेलो एप्रिवन वेल्कम टू नीहास कुकिंग हाउस आज मैं बनाने वाली हूँ अचारी भर्वा भिंडी एक्तम चटपटी और करारी भिंडी बनाएंगे भर्वा भिंडी बनाने के लिए मैंने आपे लिए 200 ग्राम के करी भिंडी इनको अच्छे से दोके एक सुखे कपड़े से पोच लें और अचारी मसाले बनाने के लिए एक अलग कटोरी में डालें थोड़ा सवीरे का पाउडर धनिया पाउडर लाल मिर्च पाउडर हल्डी आम चूप पाउडर और नमक और अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें और भिंडी काटने के लिए सबसे पहले भिंडी का ऊपर का और नीचे का हिस्सा काटके अलग रख दें उसके बाद भिंडी को बीश से स्लिट करेंगे पूरा अलग नहीं करेंगे उपर से और नीचे से थोड़ी सी जगा छोड़ेंगे और बीच से सिर्फिस को स्लिट कर देंगे ताकि इसके अंदर हम असानी से मसाला भड़ सके सारे भिंडियों को ऐसे ही काट ले यह भिंडी मैंने काट ली है अब भिंडी के अंदर मसाला भढ़ दें इस तरीके से यह सारी भिंडी में मैंने मसाला भढ़ दिया है और यह जो बचा हुआ मसाला है इसको भी हम सबजी में यूज करेंगे अब इस पैन गरम कर लें और उसमें डालें थोड़ा सा सरसो का तेल तेल गरम होने के बाद इसमें डालें कलोंजी अब इसके अंदर सारी भिंडी एके करके रख दें भिंडी को हमें shallow fry करना है और थोड़े थोड़े टाइम में भिंडी को पलटते रहें और जो हमारे पास पचा हुआ मसाला है जब भिंडी आधी पक जाएगी तब उस मसाले को अड़ करेंगे यह इस तरीके से भिंडी को थोड़े थोड़े टाइम में पलटते रहें ताकि वो चारो तरफ से अच्छे से पक जाए अब इसके अंदर जो बचा हुआ मसाला था वो डाल दें इस मसाले का स्वाथ बहुत ही गजब आता है और अब फिर से भिंडी को पका लें एसे ही पलटते रहें थोड़ी-थोड़ी देख में यह बिंडी अब तयार हो गई है थोड़ी सी क्रिस्पी भी हो गई है आप गैस बंद कर दें और बिंडी को कर लें सर्फ और आप इसको एंजॉय करें परांठे के साथ राइस के साथ और मुझे बताएं आपको कैसी लगी अचारी भरवा भिंडी की रेसिपी और अगर आपको इस रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू फो वाचिंग